कि नमस्कार पूंए कि ग्विशन चैप्ट्र नमर 4 हो तेंद क्लास का चैप्ट्र नमर 4 है क्वाद्रेक एक विसर इस यह क्वाद्रेक ऑफ आप लोग गॉड्रेटिक पोल्नमेल पढ़े हैं क्वार्डिक पोलिमल पड़े है। क्वार्डिक प्लिमल का मतलब क्या होता है? जो एक ऐसा पॉलिणूमयल जिसका डिगरी क्या हो? थूूू। डिगरी क्या रहेगा थूु। उसको बलेंगे क्वार्डिटीक प्लिमलूमील। जैसे 3x² प्लस 4x माइनस 5 इसमें degree कितना है, 2 है, degree मतलब highest power of the polynomial लाइनना, polynomial में variable का highest power क्या है यहाँ पे variable है, x, x का highest power क्या है, 2 है तो यह का हो गया इसका, इस polynomial का degree हो गया, 2 इसको आउं लोग बोलेंगे, जब degree 2 रहे तो क्या हो प्रद्रेटिक परने वासंजे तो अब क्रिदिटिक एक्वेशन और जिसमें कि हम लोग एक्वेशन टाइप में लिखते हैं अगर इस इक्वेशन ऐदर र कुछ लिख देते तो ये क्या हो जाता है क्वार्डिक एक्वेशन एक्वेशन मतलब होता है कि एक्वेट करना एक्वेशन मतलब क्या होगा एक्वेट करना तो अगर 3x स्कॉर प्लस 4x मैनेस 5pg इसको टूज जिरो अगर हम लोग लिख दिये इसका मतलब यह क्या बन गया क्युक्ति हुए और अब क्वाड्रेटि की क्यों का जो जैन्र फॉम हो क्या है उसका जैनल परम एक्स स्कार प्लस प्लस यह गूजकर है है यह क्वाड्रेटिक लेटे का जैनरल फॉम है एक्स स्कार neuralrese Vx plus C is equal to 0 पासमजे कि यह कोडिदी की सब्सक्राइब होता है और फिर हम लोग इसी तरीके से हम लोग किसी चीज़ को रप्रेजेंट कर सकते हैं इसको इसको इसकोम लोग इस्टेंडर फाम भी बोलते हैं इस्टेंडर फाम इस्टेंडर फाम है ठीक है अब जैसे आपके पास एक्जांपल दिया हुआ है रिप्रेजेंट फॉलविं सिचेशन में जी जॉन एंड जीवन्ती टुगेदर है 45 मार्बल्स जॉन के पास और जीवन्ती जॉन और जीवन्ती का दोनों का मिला करके किते मार्बल्स है 45 बात समझे बोद अब लॉस्ट फाइव मार्बल्स इस माल लीजे कि इसके पास अगर एक्स है इसके पास कितना होगा जीवन्ती के पास कितना होगा नहीं को फुट फार वाई वाई होगा अभी हम लोग लिनियर इकवेसं नहीं पढ़े हैं हम लोग वाई वी ले सकते हैं वाई लेंगे तो फिर वह लिनियर रेकोशन इंटू बहुरेबल हो जाएगा है यह ना यहां पर ऑधिये बहुंई इसको हम लोग जैसे अभी अभी जो विसके दूसरा वरियाबल के पास कितने मार्वल्स होंगे दोनों को मिला करके 45 ठीक है इसके पास अगर इसके पास क्या होगा फुर्ी फाइफ म mango यह नहीं होगा इसे हतुanc हो जाएगा तो पहले इसके पास एक से तो दूसरा के पास 45 मैंस एक है अब कहता है कि अगर दोनों बोथ अब देम लॉस्ट 5 मारबल सीच परद्ध दोनों के दोनों पांच-5 मैंस नार या लुजिंग 5 मारबल तो इस इसका होजा ever john के पास 45 अजए X-5 हो जाएगा, 5-5 करना पड़ेगा, पहले X था तो आप 5-5 कर दिये, अब इसके पास 45-X था तो उसमें से 5-5 कर दिये, अब कहा रहा है कि दोनों का जो प्रोड़क्ट है वो है 120, दोनों का प्रोड़क्ट कितना है, 120, है ना, question में दिया है कि 124, दोनों का प्रोड़क्ट क प्रोड़क्ट कितना है में है 124, ओ कुछ करना नहीं है वोस दोनों को, इंटू करना है, इंटू करके हमको कटऱ्ी ऐक्ट कोई कहअ हम इन्टु करेंगे, तो क्या हो जाएगा 40X, X में इंटू करेंगे तो क्या हो जाएगा, X स्कार यहाँ पर मैनस 23 से लिए मैनस लगा दिए फिर आप 5 से 20 में इंटू करेंगे तो माइनस 5 एंटू 40 पांच अब 20 याने कि 200 माइनस 200 माइनस 5 एंटू एकस याने कि माइनस 5 एकस 2 एकस टू 124 इस मैनस खो आप ऊधर भी सकते हैं या वह पहले स्टेंडर फॉर्म पीलना है तो आप माइनस माइनस 114 हो जाएगा ये स्टेंडर फॉर्म में हमको एकस उसक्वार प्लस बीएश प्लस BX प्लस C जैसा लाना है तो यहाँ पर AX स्क्वाइर प्लस BX प्लस C जैसा हो गया इसको solve कर लेते हैं माइनस X स्क्वाइर प्लस यह 45 X माइनस 200 और माइनस 194 तो माइनस 324 हो जागा न यह इस इक उस जीरो होगा तीनों में से माइनस कॉमर लेंगे तो यह हो जागा X स्क्वाइर प्लस माइनस कॉमर लेंगे तो यह फिर माइनस हो जागा X स्क्वाइर माइनस 45 X तो X स्क्वाइर माइनस 45 X और यह यह जो माइनस हो प्लस हो जागा फिर 24 यह रिकोस तो 0 जहां-जहां माइनस है वहां-वां प्लस समझे ऐसे इसको बनाना है अब ऐसे आप लोग इसका एक अदा और एक्जांपल है और यह रेप्रेजेंट करने वाला है और यह 4.1 में भी चेक करना है कि क्या यह quantity equation है कि नहीं QAQDM होगा ? EG Ample No. 2 हम बताते हैं EG Ample No. 2 के जैसा ही फस्ट कुशन है EG Ample No. 2 जैसे ही चेक करना कि QAQDM है कि नहीं तो पहले हम लोग इसको solve करेंगे क्या solve करेंगे जैसे X-2 का whole square निकालना है X-2 का whole square को पहले हम लोग निकाल लेंगे फिर plus 1 इतना है तो सारा हम लोग पहले x-2 का whole square निकाल दी है उसका निकालने के पाद plus 1 है फिर उसके बाद 2x-3 है देखिए जैसे ये x-2 का whole square plus 1 equals to 2x-3 ये ठीक है हम लोग क्या करेंगे पहले इसको solve करेंगे x-2 का whole square यानिकी x square और ये minus 4x plus 4 plus 1 equals to 2x-3 ठीक है इस 2x को इदर बेज़ेंगे ये हो जागा x square minus 4x और ये ये 2x इदर आएगा तो minus होगा ना x के पास minus कर दीजे minus 2x कर दीजे और ये plus 4 plus 1 5 और ये minus 3 इदर आखरके plus 3 हो जाएगा plus 3 हो जाएगा is equals to 0 यानिकी ये हो गया x square minus 4 minus 2 minus 6x हो जाएगा और plus ये 8 is equals to 0 ये क्या ये quadratic equation है है न भाई ax square plus bx plus c यहाँ पर abc आप निकाल सकते हैं यहाँ यहाँ पर कुछ नहीं है तो यानिकी a equals to 1 है ठीक यहाँ अब b क्या है minus 6 6 6 नहीं b क्या है minus 6 और c क्या है 8 है न ठीक तो ये हो गया हमारा ax square plus bx plus c के term में तो इसका मतलब ये quadratic equation है अगर ये x रहता या x cube होता या कुछ power 4 होता तो भी ये quadratic equation नहीं होता पावर हमारा क्या है ax square plus bx plus c जैसा है ये quadratic equation है माली जी x square plus c direct रहे तो भी चलेगा x square plus bx रहे तो भी चलेगा क्यूंकि वहाँ पर c 0 है है न और जहां पर b नहीं है इसका मतलब b 0 है है न जहां पर bx type का नहीं है तो वहाँ पर b 0 है लेकिन हुआ quadratic equation है जहां पर मतलब की x का power अगर 3 हो गया या फिर 4 हो गया फिर 1 रह गया है न तो वह quadratic equation नहीं कहलाएगा बात समझे x का power 2 लाना जरूरी है है न तो first question में आपको 4.1 के first question में वही काम करना है चेक करना है और second question में यहा इसको आप लोग बनाई और नमसकार को